जोश में कंगारू गेंदबाज मैदान पर उत्तरने से पहले कप्तान कोहली को दे डाली सख्त चेतवनी आस्ट्रेलिया एक रिकेट टीम के उप कप्तान और तेज गेंदबाज जोश हेज लवुड का कहना है कि टीम इंडिया की बल्ले बाजी बेशक मजबूत हो लेकिन विराट कोहली पर दबाव बनाकर उसे काबू में किया जा सकता है गौर तलब है कि कोहली ने पिछली बार आस्ट्रेलिया दोरे छे सवबान में रन बनाये थे जिसमें चार शतक भी शामिल थे 6 दिसमबर से शुरू हो रही चार मैचों की टेस्ट सीरीच से पहले हेज लवूड ने कहा कप्तान कोहली ने पिछले एक साल में काफी टेस्ट क्रिकेट मैच खेले हैं लेकिन इंगलेंड और दक्षिन अफरीका का दोरा किया और सिर्फ दिराट कोहली यहीं चमके दूसरे बल्ले बाज ज्यादा रन नहीं बना सके हेजलावूड ने कहा कोहली के बले को खामोश रखने के लिए उनकी टीम योजना बना रही है कोहली को आउट करने के लिए उन्हें कई तरीके आज माने पड़ेंगे हाला कि उन तरीकों में छीटा कशी शामिल नहीं है हेजलावूड ने कहा कोहली को इस तरह की चीज़ें नहीं उकसा सकती मैं उन्हें गेंद बाजी करते समय चुप ही रहता हूँ गौर तलब है कि स्टीव स्मिट और डेविड वॉनर की गयर मौजूदगी टीम इंडिया का पल लड़ा ज्यादा भारी नजर आ रही है लेकिन हेजलावूड ने कहा कि यह बराबरी किसी रिज होगी हेजलावूड ने कहा कि हमारा सामना दुम्या की नंबर एक टीम से है ऐसे में हम टीम इंडिया के खिलाफ पूरा जोर लगा कर खेलेंगे हेजलावूड ने कहा हमारे पास ऐसी आकरामप गेंद बाजी है जो किसी भी टीम को परिशानी में डाल सकती है हम दुनिया के सरोश्वेष्ट बल्ले बाजी क्रम के खिलाफ वे लय कायम रखना चाहेंगे जो इशेज में थी